नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। bihar के पंचायत चुनाव में कई बार ऐसा देखा गया है कि सास बहू के बीच, भाई भाई के बीच, पति पत्नी के बीच चुनाव को लेकर सीधी टक्कर देखी जाती है, लेकिन विधानसभा के चुनाव में अमूमन इस तरह की तस्वीरें सामने नहीं आती। लेकिन इस बार का bihar उपचुनाव बेहद खास है। खास इसलिए क्योंकि इस बार उपचुनाव में पति पत्नी के बीच सीधी टक्कर देखने को मिलेगी। अब आप सोच रहे होंगे कि हम किस पति पत्नी की बात कर रहे हैं, तो आपको बता दें कि ये कोई और नहीं बल्कि जाप सुप्रीमो Pappu Yadav और उनकी पत्नी Ranjeet Ranjan है। बता दें कि इस बार के उपचुनाव में जहां एक तरफ Ranjeet Ranjan को कांग्रेस पार्टी ने कुशेश्वर स्थान की जिम्मेदारी सौंपी है, तो वहीं दूसरी तरफ जाप सुप्रीमो Pappu Yadav अपनी पार्टी के लिए जो है चुनाव प्रचार करते हुए नजर आएंगे। यानी कि इस तरह की जो तस्वीरें हैं वो bihar के उपचुनाव में देखने को मिल रही है, जहां पर सीधी टक्कर पति पत्नी के बीच देखने को मिलेगी और ये कोई और नहीं बल्कि जाप सुप्रीमो Pappu Yadav और उनकी पत्नी Ranjeet Ranjan होंगी। बता दें कि कांग्रेस की तरफ से लगातार रणनीति और प्लानिंग बनाई जा रही है। इससे पहले कांग्रेस पार्टी ने जो प्रचारकों की सूची तैयार की थी उसमें यादव जाति को शामिल नहीं किया गया था, लेकिन जिस तरह से rjd में जो है कांग्रेस की सीधी भिड़ंत हो रही है, सीधी टक्कर हो रही है, इसको लेकर कांग्रेस ने ये लिस्ट जो है बदला और इसी के तहत दो यादव को कांग्रेस पार्टी ने स्टार प्रचारकों की सूची में शामिल किया है, जिसमें से एक Ranjeet Ranjan है और दूसरे चंदन यादव है। यानी कि जहां एक तरफ कई पार्टी की तरफ से उपचुनाव को लेकर तैयारियां चल रही हैं, तो वहीं दूसरी तरफ Ranjeet Ranjan कांग्रेस पार्टी की कमान संभालती हुई नजर आएंगी और यही वजह है कि सीधी उनकी टक्कर जो है वो जाप सुप्रीमो Pappu Yadav से होगी। बता दें कि Pappu Yadav उपचुनाव में अपने पार्टी को लेकर लगातार ये दावे कर रहे हैं और खासकर इन दोनों सीटों को लेकर Pappu Yadav की तरफ से ये स्पष्ट कर दिया गया है कि जीत सिर्फ और सिर्फ जाप पार्टी की ही होगी। तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस की तरफ से भी लगातार ये दावा किया जा रहा है कि चाहे कुछ भी हो जाए जीत इस बार कांग्रेस की होगी। यानी कि अलग अलग पार्टी भले ही bihar में हो, लेकिन हर पार्टी की तरफ से ये दावे किए जा रहे हैं कि इस बार जीत उनकी निश्चित है। लेकिन इस सबके बीच खास बात यह है कि इस बार के उपचुनाव में इन पति पत्नी के बीच जो है वो सीधी टक्कर देखने को मिलेगी और यही वजह है कि आज इस खबर को लेकर हम आपके सामने आए हैं। बता दें कि कांग्रेस पार्टी की कमान Ranjeet Ranjan को सौंपी गई है और पूरी तैयारी के साथ Ranjeet Ranjan इस बार के उपचुनाव में हिस्सा लेने वाली है। वहीं दूसरी तरफ जेल से रिहा होने के बाद Pappu Yadav पूरी तरह से तैयार है और खासकर bihar की राजनीति में अपनी पैठ जमाने की जो प्लानिंग है वो उनकी तरफ से कर ली गई है और यही वजह है कि इन दोनों सीटों पर यानी कि तारापुर और कुशेश्वर स्थान में किस तरह से जीत हासिल किया जाए, इसको लेकर पूरी रणनीति और सब कुछ उन्होंने पहले से ही सेट कर लिया है, सब कुछ उन्होंने तय कर लिया है कि किस किस तरह से चुनाव प्रचार करने हैं। और खासकर अगर हम bihar के जनता के समर्थन की बात करें तो उसको लेकर भी Pappu Yadav की तरफ से ये कहा जा रहा है कि जिस तरह से इस डबल इंजन की सरकार ने एक राजनीतिक साजिश के तहत उन्हें बत्तीस साल पुराने मामले में करीब पांच से छह महीने तक जेल में बंद रखा, ये सब कुछ bihar की जनता देख रही है। और ऐसे में जीत जो है इस बार Pappu Yadav की ही होगी, क्योंकि इस देश में भ्रष्ट नेता जो है बढ़ते जा रहे हैं। ये जो bihar है वो भ्रष्ट नेताओं के हाथ में जा चुका है। ऐसे में लोगों को बचाने की जो जिम्मेदारी है वो Pappu Yadav ने अपने कंधों पर ले रखी है और यही वजह है कि इस तरह के दावे और वादे उनकी तरफ से किए जा रहे हैं। लेकिन इस सबके बीच जो इस उपचुनाव में खास तस्वीर निकलकर सामने आएगी, जो एक सीधी भिड़ंत है, वो उनकी पत्नी Ranjeet Ranjan और Pappu Yadav के बीच देखने को मिलेगी। और यही वजह है कि ये एक जो है चर्चा में इस वक्त Pappu Yadav और उनकी पत्नी बन चुकी है, क्योंकि एक तरफ कांग्रेस पार्टी है तो दूसरी तरफ Pappu Yadav की पार्टी जाप है। देखने वाली बात होगी कि जब Ranjeet Ranjan कांग्रेस पार्टी का प्रचार करती हुई नजर आती है तो उनकी तरफ से क्या कुछ कहा जाता है और जब Pappu Yadav अपने जीत का दावा करते हैं तो क्या कुछ बातें उनकी तरफ से की जाती है, क्योंकि इस बार का bihar उपचुनाव सिर्फ एक चुनाव नहीं है बल्कि ये एक मैदानी जंग में तब्दील हो चुका है। हर पार्टी की तरफ से दावे किए जा रहे हैं, हर पार्टी की तरफ से ये कहा जा रहा है कि इस बार जीत उनकी होगी। देखने वाली बात होती है कि आगे आ, क्या कुछ देखने को मिलता है और जब दोनों ही पति पत्नी चुनाव प्रचार के लिए उतरते हैं तो क्या कुछ तस्वीरें निकलकर सामने आती है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।